Hello everyone, myself Neha Joshi. मैं आज आपको क्लास सिक्स की मैथ्स का पहला चैप्टर पढ़ाऊँगी, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर है हमारा नोविंग our numbers, ठीक है, नोविंग our numbers. तो इसका मतलब सभी जानते हैं, नोविंग our numbers मतलब नंबर्स के बारे में जान पहचान, मतलब वन टू थ्री numbers के अंदर ये सब आ गए। इन, इन नंबरों के साथ तुम और क्या कर सकते हो, जैसे वन वन फाइव हम कहते हैं फिफ्टीन और फाइव वन हम कहते हैं फिफ्टी वन, और टेन बड़ा है या इलेवन बड़ा है, ऑब्वियसली इलेवन। ऐसे इन नंबरों से हम बहुत कुछ कर सकते हैं, ठीक। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे कंपेयरिंग अ नंबर एक टॉपिक है, one point two comparing a number, ठीक है। Comparing a number, as we have done quite a lot of this earlier, let us see if we remember which is the greatest among these. अब जहाँ तक आपने क्लास फिफ्थ में पढ़ा तो होगा कि ग्रेटेस्ट, ग्रेटर नंबर मतलब ग्रेट नंबर, ग्रेटेस्ट नंबर किसे कहते हैं या स्मॉलर नंबर किसे कहते हैं। अब जैसे यहाँ पे है ninety two, three ninety two, four four five six, eight nine seven four two, इनमें से कौन सा नंबर ग्रेटेस्ट है, तो ये तो यहाँ पे इसने दिया है, तो सिंपल सी चीज़ है, ठीक। अगर बाय चांस दिया है, वेट अ मिनट, ठीक है। अब देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि ये है नाइन्टी फाइव, ठीक, one hundred one, five six seven four three, two one five four eight, इन नंबरों में कौन सबसे स्मॉलर नंबर है, ठीक है। हम तो अभी ग्रेटेस्ट की बात कर रहे थे, पर मैं यहाँ पे पूछूँगी इन सब में कौन सबसे स्मॉलर है, कौन है नाइन्टी फाइव स्मॉलर, और कौन सबसे बड़ा है टू वन फाइव फोर एट या five six seven four three, five six seven four three क्या है ग्रेटेस्ट, ठीक। ये आपका अभी रिवीजन था। अब देखो ट्राई तीस, अब यहाँ पे बहुत सारे नंबर दिए हैं। Can you instantly find the greatest and the smallest number in each now. अब इनमें आपको क्या बताना है कि कौन सा नंबर ग्रेटेस्ट है और कौन सा स्मॉलेस्ट। देखो ये एक एग्जाम्पल है, ऊपर वाला इसने खुद करके बताया है।
जिसमें देखो three eight two four nine seven one eighteen one eight eighteen five nine seven eight five seven fifty. तो यहाँ पे सबको ईजिली पता है क्या है। Five nine seven eight five एक ग्रेटेस्ट नंबर है और एटीन क्या है स्मॉलेस्ट। तो इसके नीचे पे जो हैं ये तीन, सेकंड थर्ड फोर्थ, ये आप लोग खुद करेंगे। अब देखो यहाँ पे एक बॉक्स बना है, find the greatest and the smallest number. और रिवाइज करने के लिए मतलब और ज़्यादा आपको थोड़ा इजी रहेगा इन सबको भी सॉल्व करें तो। अब अगला टॉपिक है how many numbers you can make. अब क्या हम नंबर, एक तो हमने क्या करा, नंबरों को कंपेयर करा कि कौन ग्रेटेस्ट है और कौन स्मॉलेस्ट है। अब दूसरा हम क्या कर सकते हैं, how many numbers can you make. अब आप कितने नंबर बना सकते हैं, ये भी फिफ्थ, ये सब जो पहला चैप्टर है ये फिफ्थ क्लास का पूरा रिवीजन है, ठीक है। बहुतों के लिए इजी होगा और जो बीच में पढ़ना जिन्होंने छोड़ दिया होगा उनके लिए थोड़ा सा टफ पड़ेगा। तो अब है suppose we have four digits seven eight three five. अब इससे हमें NUMBERS बनाने हैं। अब सबको ये तो सबको पता है, ठीक है। एक एग्जांपल करके मैं नॉर्मली वैसे बताती हूँ, ठीक। अब है मेरे पास फाइव फोर थ्री टू। मुझे इन NUMBERS को यूज़ करके, इन जो सिंगल नंबर इनको यूज़ करके एक नंबर वैल्यू बनानी है। मतलब जैसे कि हम कहते हैं वन एट से तुम क्या क्या बना सकते हो, क्या बनेगा एक वन एट से वन एटी, दूसरा एट वन। अब यहाँ पे मेरे पास कितना है वन टू थ्री फोर, तो मैं इनसे क्या क्या नंबर बना सकती हूँ, ठीक है। हम बनाते हैं पहले, पहले यही लिख लेते हैं फाइव फोर थ्री टू, ठीक। अब मैं फोर पहले लिख देती हूँ, फोर फाइव थ्री टू। अब मैं थ्री पहले लिख लेती हूँ, थ्री फाइव फोर टू। अब मैं टू पहले लिख लेती हूँ, टू फाइव फोर थ्री। बस कुछ नहीं, ये नंबर शिफ्ट कर दे रही हूँ मैं। फाइव पहले था, फिर मैंने फोर पहले लिया, पर यहाँ से नंबर बिल्कुल सेम ऐसे ही रहा, ठीक है। ये हमारे कितने बन गए, वन टू थ्री फोर। अब ये फिफ्टी फोर है, जो मैं फिफ्टी फोर और थर्टी टू इन दोनों को दो दो के पेयर में मैं थर्टी टू इधर लिख लेती हूँ और फिफ्टी फोर इधर, थर्टी टू इधर, फिफ्टी फोर इधर। इनके NUMBERS चेंज कर दिए, मतलब इनकी साइड चेंज कर दी। ऐसे ही नीचे थर्टी टू इधर, फोर्टी फाइव इधर, फोर्टी टू इधर, थर्टी फाइव इधर, फोर्टी थ्री इधर, ट्वेंटी फाइव इधर। देखो one two three four five six seven eight, मैंने इनसे एट NUMBERS बना दिए और अभी आगे को और बन सकते हैं, ठीक है।
अब देखो, जैसे इसने सेवन एट थ्री फाइव से क्या क्या बनाया था? Seven eight three five is allowed but seven seven three five is not. Seven seven मतलब सेवन इसने कहीं और से ले लिया, हमें सिर्फ सेवन एट थ्री फाइव से बनाना है। अब ट्राई दी इसका जो पहला पार्ट है, use the given digits without repetition and make the greatest and smallest four digit number. Repetition मतलब बिना रिपीट के, जैसे टू है, टू को आप दो बार नहीं लिख सकते हो, टू को सिर्फ एक ही बार लिखोगे। तो इन सबसे आपको पहले तो NUMBERS बनाने हैं, ठीक, फिर वो जो नंबर बनाओगे आप फोर डिजिट नंबर, उनमें ये बताना है कि ग्रेटेस्ट कौन है और स्मॉलेस्ट कौन है। जैसे हमने कितने नंबर बनाए थे, हमने one two three four five six seven eight, हमने कितने नंबर बनाए थे पूरे एट डिजिट्स। तो अब इनमें सबसे ग्रेटेस्ट कौन है और सबसे स्मॉलेस्ट कौन है, तो आप कैसे चेक करेंगे? देखो सब तो है फोर डिजिट, पर बड़ा कौन है ये, तो सबसे ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है फाइव फोर थ्री टू, और स्मॉलेस्ट नंबर टू फाइव फोर थ्री। ये हमारा हो गया स्मॉलेस्ट और ये हमारा क्या हो गया ग्रेटेस्ट। मैंने जैसे रफ करा आपको ऐसे रफ नहीं करना है, अच्छे ढंग से अच्छी तरीके से लिखना है, ठीक। अब आते हैं हम अगला topic, now make the greatest and smallest four digit number. ये using any one digit twice. अब इसमें देखो now make the greatest और स्मॉलेस्ट, वापस से हमें फोर ग्रेटेस्ट मतलब फोर डिजिट के नंबर बनाने हैं, वो भी ग्रेटेस्ट भी और स्मॉलेस्ट भी। यूजिंग हमें क्या यूज़ करना है, हमें दिए तो कितने नंबर हैं, ओनली थ्री, हमें कितनी डिजिट दी हैं थ्री, बट हमें कितनी डिजिट से बनाना है फोर डिजिट से। तो इसने क्वेश्चन में लिखा है using any one digit twice, आप कोई भी डिजिट को, या तो आप थ्री को दो बार लिख सकते हो थ्री थ्री, या फिर आप एट को, मतलब सिर्फ एक को, ये नहीं कि थ्री को भी थ्री थ्री लिखोगे और एट को भी एट एट, सिर्फ three comma eight comma seven comma three कर सकते हो या फिर एट। अब हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज वन पॉइंट वन। एक्सरसाइज वन पॉइंट वन का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा fill in the blanks. Fill in the blanks के अंदर पहला क्वेश्चन है one lakh equals to dash ten thousand.
तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? देखो मैंने एक रफ में लिखा है one lakh equals to dash ten thousand. अब वन लाख वन लाख कैसे लिखते हैं? Ones tens hundred thousand ten thousand. Ones tens hundred thousand ten thousand lakh. तो वन लाख बराबर ये कह रहा है कितने टेन थाउजेंड्स, हमें यहाँ पे नंबर फिल करना है कि कितना आएगा। तो हम क्या करेंगे, वन लाख को इस टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। ये वन लाख है, ones tens hundred thousand ten thousand lakh. हम इसको टेन थाउजेंड, हम वन लाख को टेन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, तो कितना बचा? टेन। तो हमारा आंसर क्या आ गया? Ten. One lakh equals to ten ten thousand. हमें इस वन लाख को इस टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो हमारा यहाँ पे जो आंसर है वो आज ईजिली आपको पता चल जाएगा। अगला है हमारा B, one million equals to dash hundred thousand. अब जस्ट इसको भी ऐसी करो, one million, one million, million कौन से उसमें होते हैं? इंटरनेशनल सिस्टम में। तो वन मिलियन को आप हंड्रेड थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? टेन। आप इसे डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। एक क्वेश्चन मैंने स्टार्टिंग का A part one lakh equals to ten thousand जैसे करा था, सेम इस क्वेश्चन को भी ऐसे ही करना है। अगला है one crore equals to ten ten lakh. आप इसमें भी ऐसे ही करेंगे। क्या लिखेंगे आप सबसे पहले? One crore, ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore. अब वन करोड़ ये है ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore. One crore को हम किससे डिवाइड करेंगे? टेन लाख से। तो one two three four five six, तो इस इन सबसे ये सबसे ये सब कैंसिल हो जाएंगे तो कितना बचा? टेन। तो यहाँ पे वन करोड़ इक्वल्स टू कितना आएगा? टेन। ऐसी सेम इसका D part, one crore equals to how many millions, इसे भी वन करोड़ को मिलियंस से डिवाइड कर देंगे। ऐसी वन लाख सेम आपको ऐसी हर A B C D E सब में आपको यही सेम प्रोसेस करनी है।
सेकंड पार्ट है इसका, सेकंड क्वेश्चन है इसका, place commas, place commas correctly and write the numerals. Comma क्या होता है? ये हम ऐसा कॉमा लगाते हैं, हमें इन न्यूमरल्स, हमें ये जो यहाँ पे रिटर्न नंबर लिखा है seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven, इनमें कॉमा लगाने हैं और साथ में इन्हें नंबर्स के फॉर्म में लिखने हैं। अब पहला क्वेश्चन है हमारा seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven, three hundred seven, ठीक है। Seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven, ये हमारे कौन से नंबर सिस्टम में है? इंडियन नंबर सिस्टम में। अगर किसी बच्चे को फिफ्थ का इंडियन नंबर सिस्टम या इंटरनेशनल नंबर सिस्टम क्या होता है इसमें कंफ्यूजन है, तो मैं एक बार कंफ्यूजन क्लियर कर देती हूँ, ठीक है। हमारे पास दो नंबर सिस्टम होते हैं, एक होता है इंडियन नंबर सिस्टम, एक होता है इंटरनेशनल। मैंने ये एन एस को शॉर्ट में, नंबर सिस्टम को शॉर्ट में एन एस लिखा है, ठीक है। इंडियन नंबर सिस्टम के अंदर आते हैं हमारा ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore. ये चीज़ें किसके अंदर आती हैं? Indian system. अब इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर क्या आता है? Ones, tens, hundred, ones, tens, hundred, ones, tens, hundred, thousand, hundred thousand, ten hundred thousand, ten hundred thousand, sorry एक बार मैं इसे दोबारा अच्छे से बताती हूँ। वंस, टेंस, हंड्रेड, ठीक, टेन थाउजेंड, थाउजेंड, सॉरी इसे हम सिर्फ थाउजेंड पढ़ेंगे, ten thousand, hundred ten thousand. इसके बाद आ जाता है मिलियन, फिर टेन मिलियन। ठीक है, इंडियन सिस्टम में आप पढ़ेंगे zero tens hundred ten hundred, zero tens hundred ten thousand thousand ten thousand lakh ten lakh crore ten crore. और इंटरनेशनल सिस्टम में आप पढ़ेंगे ones tens hundred thousand ten thousand hundred thousand million ten million और आगे को हंड्रेड मिलियन। ठीक, अब ये नंबर हमें seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven, ये कौन से सिस्टम में है? जहाँ पे लैख है तो ये हमारा इंडियन सिस्टम में है। अब हमें इसे लिखना है विथ कॉमास लगाते हुए, ठीक है, नंबर्स में। सेवेंटी थ्री लाख मतलब seventy three lakh seventy five thousand, seventy five thousand and three hundred seven, three hundred seven. Ones tens hundred के बाद कॉमा लगता है, फिर थाउजेंड टेन थाउजेंड के बाद कॉमा लगता है। तो ये आ गया हमारा seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven. अब अगला क्वेश्चन हमारा nine crore five lakh forty one, तो ये हमारा कौन से नंबर सिस्टम में है? इंडियन नंबर सिस्टम में। तो आप इसे भी ईजिली आराम से कर सकते हैं। Nine crore five lakh forty one. Same ऐसी seven crore fifty two lakh, same आगे को ये बस एक डी वाला इसमें देखो, इसमें लिखा है फिफ्टी एट मिलियन, तो ये अब किसमें आ गया हमारा इंटरनेशनल सिस्टम में। तो अब आप इसे क्या करेंगे, fifty eight million four hundred twenty three thousand two hundred. ठीक है, अब मैं इसको करके बता, तो हम इसे लिखेंगे fifty eight million, fifty eight, fifty eight million, fifty eight million four hundred twenty three, four hundred twenty three thousand two hundred two, two hundred two. अब आप इसमें कॉमा कहाँ से लगाएंगे? इंटरनेशनल में हम कैसे लगाते हैं? थ्री, पहले थ्री नंबर्स के थ्री डिजिट्स के बाद फिर वापस से थ्री डिजिट्स के बाद।
एक बार मैं आपको कॉमास का बताती हूँ। इंडियन सिस्टम में हम कैसे कॉमास लगाते हैं। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh. Ones, tens, hundred के बाद, फिर थाउजेंड, टेन थाउजेंड के बाद, फिर लैख, टेन लैख। और इंटरनेशनल में हम कैसे लगाते हैं? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million. Ones, tens, hundred के बाद, फिर thousand, ten thousand, hundred thousand के बाद। ठीक है, ये कॉमा का सिस्टम है, इसी अकॉर्डिंग हमने अभी कॉमा लगाया था। नेक्स्ट है insert comma suitably and write the names according to Indian system numeration. हमें सबसे पहले इन नंबरों में एट, ये जो नंबर है ए, हमें इनमें पहले कॉमा लगाना है, फिर इनको इंडियन सिस्टम में लिखना है। तो मैंने अभी आपको बताया हमें इंडियन सिस्टम में कैसे कॉमा लगाते हैं। पहले हम इसमें कॉमा लगाएंगे वंस, टेंस, हंड्रेड, सेवन के बाद फिर हम कॉमा लगाएंगे thousand, ten thousand, ninety five के बाद फिर हम लगाएंगे comma five seven, seventy five के बाद। और ये हमारा नंबर हम कैसे लिखेंगे? Eight crore seventy five lakh ninety five thousand seven hundred sixty two. Same आपको इसके आगे के भी क्वेश्चन करने हैं। नेक्स्ट है हमारा insert comma suitably and write the names according to international system of numeration. In numbers में भी हमें कॉमा लगाना है, पर किसके अकॉर्डिंग? International system. इंटरनेशनल में बताया था आपको, पहले वंस, टेंस, हंड्रेड के बाद कॉमा लगता है, फिर thousand, ten thousand, hundred thousand के बाद कॉमा लगता है। तो हम यहाँ पे इस नंबर में कहाँ पे कॉमा लगाएंगे? इस नंबर पे हम कहाँ पे लगाएंगे? एक कॉमा हम जीरो के बाद लगाएं, जीरो से पहले लगाएंगे, जीरो पे लगाएंगे एक कॉमा, दूसरा कॉमा हम लगाएंगे नाइन के आगे पे। एक कॉमा हम जीरो के आगे पे लगाएंगे, एक कॉमा हम नाइन के आगे पे। सेम ऐसे ही इसमें हम एक कॉमा टू के आगे पे लगाएंगे, ये टू एट थ्री, टू के आगे पे, और दूसरा कॉमा हम फोर के आगे पे लगाएंगे। और आगे के भी सेम ऐसे ही करने हैं, ये आप लोग खुद करेंगे। अगला हम इसकी एक्सरसाइज पे आते हैं, एक्सरसाइज 1.2। एक्सरसाइज 1.2, अब हमें इनमें एक्सरसाइज 1.2 स्टार्ट करने से पहले हम कुछ बेसिक चीज़ें यहाँ पर से देखते हैं। वन मीटर बराबर, वन मीटर बराबर कितने सेंटीमीटर होते हैं? हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक। टेन मिलीमीटर्स बराबर कितना होता है? वन सेंटीमीटर। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। टेन मिलीमीटर बराबर वन सेंटीमीटर, वन मीटर बराबर हंड्रेड सेंटीमीटर, वन किलोमीटर बराबर वन थाउजेंड मीटर, वन ग्राम बराबर one thousand milligram, one litre equals to one thousand millilitres. ये जितने भी अभी हम मैंने पढ़ाए आपको, फाइव फाइव मेन जो मैंने पढ़ाए, one me ten millimetre, one metre equals to one kilometre equals to one gram equals to, ये सब आपको याद होने चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हर जगह पूछा जाता है। अब हम आगे को आते हैं इसकी एक्सरसाइज पे, ठीक है। अब book exhibition was held for four days in a school. Book exhibition मतलब जैसे हम कहते हैं आज बुक एग्जीबिशन है, बुकों का कहीं पे एग्जीबिशन लगेगी, मतलब आप वहाँ पे बुक्स देख सकते हैं, बुक खरीद सकते हैं, बुक देखने जा सकते हैं कि कौन कौन सी बुक्स आई हैं। फोर दिन, चार दिन के लिए हमारे स्कूल में एक बुक एग्जीबिशन होने वाली है। The numbers of tickets sold at the counter on the first, second, third and final days was respectively. जैसे आप एग्जीबिशन में जाते हैं, जैसे हम मूवी देखने जाते हैं, एज एग्जांपल मैं आपको बता रही हूँ, हम मूवी देखने जाते हैं तो हमें टिकट खरीदना पड़ता है, हमें वहाँ मूवी दिखाई जाती है। ऐसी बुक एग्जीबिशन के लिए भी हमें टिकट खरीदना पड़ता है, वहाँ हम बहुत सारे टाइप्स की, वैरायटीज़ की हमें बुक्स देखने को मिलती हैं। तो उस जो टिकट सोल्ड हुई बुक्स के लिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और चार दिन की जो टिकटें बिकी, सोल्ड मतलब बिकना, वो क्या हुई, पहले दिन हमारी कितनी टिकट बिकी, वन थाउजेंड नाइन्टी फोर, अगले दिन कितनी, one thousand eight hundred twelve, उसके अगले दिन टू थाउजेंड फिफ्टी और लास्ट दिन two thousand seven hundred fifty one. Find the total numbers of tickets sold on all the four days. हमें फाइंड आउट करना है कि टोटल कितनी टिकटें चार दिनों में हमारी बिकी। तो आप कैसे करेंगे, बहुत इजी है। हम इन चारों डेज के, चारों दिनों के जो टिकट हमारी सोल्ड हुई हैं, इन सबको कैसे क्या करेंगे कि हमें टोटल पता चल जाएगा कि टोटल कितनी बिकी। एडिशन, हम क्या करेंगे, एडिशन। आप फर्स्ट डे का फर्स्ट डे का, सेकंड डे का, थर्ड डे का, फोर्थ डे का, इन सबको क्या करोगे आपस में ऐड, तो और हमें टोटल नंबर ऑफ टिकट्स। ठीक, अब हम नेक्स्ट, ठीक, आप इन सबको ऐड करोगे और हमें टोटल नंबर ऑफ टिकट्स पता चल जाएंगी। अगला क्वेश्चन है second, Shekhar. Shekhar is a famous cricket player. Shekhar कोई व्यक्ति का नाम है, वो एक फेमस क्रिकेट प्लेयर है, एक बहुत प्रसिद्ध क्रिकेट का खिलाड़ी है। He was so far scored 6,980 runs in a test match. उसने एक टेस्ट मैच में कितने रन्स बनाए? 6,980। He wishes to complete, he wishes, wish मतलब उसकी इच्छा थी कि वो कंप्लीट करे, कंप्लीट मतलब किसी काम को पूरा करना या, या पूर्ण। तो फिर उसकी इच्छा थी कि वो 10,000 रन बनाए। How many more run does he need, तो उसे कितने और रनों की आवश्यकता होगी 10,000 रन बनाने के लिए? उसने कितने रन बना लिए? 6,980। तो 10,000 बनाने के लिए कितने और रनों की ज़रूरत होगी? किसी को कोई आइडिया? क्या करेंगे हम इसमें? सब्ट्रैक्शन। किससे किसको? 10,000 से हम 6,980 को सब्ट्रैक्ट करेंगे और हमें आंसर मिल जाएगा। ये बहुत इजी है एडिशन सब्ट्रैक्शन, आप आराम से इसे कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question third. In a election the successful candidate registered five thousand seven, five lakh, sorry, five lakh seventy seven thousand five hundred votes and his nearest rival secured three lakh forty eight thousand seven hundred votes in a election. एक इलेक्शन में उम्मीदवार, कैंडिडेट को हम कहते हैं उम्मीदवार, उम्मीदवारों ने रजिस्टर्ड करे, ठीक है। दो उम्मीदवार थे, कोई भी दो लोग हैं, वो इलेक्शन किसी चीज़ के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं, चुनाव, इलेक्शन को हम क्या कहते हैं? चुनाव। तो एक ने कितने वोट मिले एक को? Five lakh seventy seven thousand five hundred, और उसी के साथ जो दूसरा, दूसरा इंसान था या दूसरा जो भी चुनाव लड़ रहा था कैंडिडेट, उसको कितने वोट मिले? Three lakh forty eight thousand seven hundred. By what margin did the successful candidate win the election? तो फिर हमें वह मार्जिन बताना है कि कौन सा मार्जिन था।
कौन से मार्जिन से किसी एक उम्मीदवार ने अच्छी तरह से चुनाव, हाँ, तो हमें यह बताना है कि किस उम्मीदवार ने चुनाव जीता और कितने नम, कितने वोटों से, कितने अधिक वोटों से जीता। अब हमें साफ-साफ तो दिख रहा है कि किसने वोट जीता, जिसके ज़्यादा हैं, और ज़्यादा किसके हैं, फाइव लाख वाले के। पर हमें मार्जिन बताना है कि उसने कितने और कितने ज़्यादा, जो दूसरे से, दूसरे से मुताबिक कितने ज़्यादा वोट हासिल करें। तो हम वो मार्जिन निकालने के लिए क्या करेंगे, जो हमारा हाईएस्ट वोट है उनसे हम इन लोवेस्ट वालों को सब्ट्रैक्ट करेंगे और जो हमारी नंबर हमें मिलेगा वो हमारा क्या आ जाएगा, मार्जिन। ठीक है, ये भी इजी है, आप आराम से कर सकते हैं। अब हम फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं। फोर्थ है Kirti book store sold book worth two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one in the first week of June. Kirti ने बुक, जो कीर्ति की बुक स्टोर है वहाँ से उसने बुक्स बेची। फर्स्ट वीक, पहले हफ्ते जून के कितनी बुक्स बेची, two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one. And book worth, और जो बुक थी बुक की वर्थ कितनी हुई, four lakh seven, four lakh seven hundred sixty eight in the second week of month. How much was the sale for the two weeks together? How much was the sale? Total बिक्री उसकी कितनी हुई दोनों हफ्तों की साथ मिलाकर। तो हम क्या करेंगे, दोनों को एडिशन कर देंगे टोटल बिक्री निकालने के लिए। In which week was the sale greater by and by how much. अब अगला क्वेश्चन ये इसी में पूछ रहा है कि इन विच वीक, कौन से हफ्ते was the sale greater, sale ज़्यादा हुई एंड बाय how much, और कितनी ज़्यादा हुई। तो आपको साफ-साफ दिख रहा है कौन से हफ्ते ज़्यादा हुई, सेकंड वीक ज़्यादा हुई, पर कितनी ज़्यादा हुई कैसे पता करेंगे, जो हमारा हाईएस्ट नंबर है, जो सेकंड वीक के हाईएस्ट हमारी वर्थ आई है उससे हम ये फर्स्ट वीक वाली वर्थ को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें हमारा how much जो हमारी हुई है उन सेल और कितने in which week, second week में हमारी कितनी ज़्यादा सेल हुई है हमें पता चल जाएगा। ये भी इजी है, इजी तो सभी हैं, बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आराम से हो जाएंगे। नेक्स्ट है fifth, find the difference between the greatest and least five digit number can be written using the digit six comma two comma seven comma four comma three each only once.
तो हमें बताना है, हमें जो ये NUMBERS दिए हैं फाइव डिजिट के, six two seven four three, हमें इनसे एक पहले बड़ा नंबर बनाना है, ग्रेटेस्ट नंबर, और एक स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, ठीक। फिर उस ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट नंबर के बीच का हमें डिफरेंस बताना है। तो ये मैं आपको एक बार करके बताती हूँ। हम six two seven four three से कैसे एक स्मॉलेस्ट और एक कैसे ग्रेटेस्ट नंबर बनाएंगे। तो देखो six two seven four three से एक हमें ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है। तो हम ग्रेटेस्ट कैसे बनाएंगे? सबसे बड़ा कौन है? सेवन, फिर सिक्स, फिर फोर, फिर थ्री, टू। तो ये हमारा क्या बन गया? सबसे ग्रेटेस्ट नंबर। अब हमें इससे स्मॉलेस्ट बनाना है, तो सबसे छोटा कौन है? टू। टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद सिक्स और सिक्स के बाद सेवन। तो ये हमारा स्मॉलेस्ट नंबर बन गया। ये स्मॉलेस्ट और ये ग्रेटेस्ट। तो जैसे कि मैंने अभी आपको स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट नंबर बना के दिखाए, आप भी ऐसे नंबर बनाएंगे। फिर उसके बाद जो हमारा ग्रेटेस्ट नंबर है उससे स्मॉलेस्ट नंबर को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, हमारा आंसर निकल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixth. A machine on an average manufacture 2825 screw a day. How many screw did it produced in the month of January 2006? एक मशीन मैन्युफैक्चर मतलब बनाती है, एवरेज औसतन, स्क्रू, स्क्रू हम सभी को पता है, स्क्रू कहते हैं हम, जिससे हम कीलों को खोलते हैं, बहुत जगह यूज होता है। कितने स्क्रू बनाती है मशीन? 2825, ठीक। How many screw did it produce, तो वो कितने स्क्रू बनाएगी जनवरी 2006 के महीने में, मतलब एक महीने में हमारे, तो जनवरी 2006 के महीने में वो कितने स्क्रू बनाएगी। जनवरी 2006 का जनवरी कौन थर्टी गया था या थर्टी वन गया था, आप चेक कर लेना, पर मैं आपको बेसिकली मुझे पता है तो इसलिए मैं बता दे रही हूँ, थर्टी वन गया था। तो हमें पता करना है कि वो जनवरी के महीनों में कितना बनाएगी, तो हम थर्टी वन से इस 2825 को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें हमारा how many screw did it produced in it the month of January मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh. A merchant has seventy eight thousand five hundred ninety two rupee with her. एक मर्चेंट के पास कितने रुपये हैं? Seventy eight thousand five hundred ninety two. She placed, मतलब कोई लड़की है तो इसलिए यहाँ पे शी आया है, ठीक है। She placed an order of purchasing forty radio set at rupees twelve thousand each. उसने चालीस रेडियो सेट का ऑर्डर दिया है, ठीक है। उसने चालीस रेडियो सेट का ऑर्डर दिया है जिसकी कीमत कितनी है? ट्वेल्व थाउजेंड एक की। एक रेडियो की कीमत कितनी है? ट्वेल्व थाउजेंड। तो चालीस रेडियो की कीमत कैसे पता करेंगे हम? Forty into twelve thousand, forty into twelve thousand. How much money will remain with her after the purchase? तो रेडियो को खरीदने के बाद, वो फोर्टी रेडियोस को खरीदने के बाद उसके पास कितने रुपए वापस बचेंगे? तो हम फोर्टी इंटू ट्वेल्व थाउजेंड करेंगे, जितना आएगा उससे, उसे जितना आएगा उसे हम सेवेंटी एट थाउजेंड से माइनस कर देंगे, तो हमें पता चल जाएगा उसके पास बाकी कितने पैसे बचे। अगला क्वेश्चन है eight. A student multiplied seven two three six by sixty five instead of multiplying by fifty six. एक स्टूडेंट ने मल्टीप्लाई करा seven thousand two hundred thirty six को किससे? सिक्सटी फाइव के, पर उसे मल्टीप्लाई किससे करना था? फिफ्टी सिक्स से। By how much was his answer greater than the correct answer? By how much, तो कितने नंबरों से ज़्यादा answer greater than the correct, उसका आंसर जो ये आया है ये कितने नंबर ज़्यादा है किससे? जो करेक्ट आंसर, मतलब उसे सही में करना क्या था, उसे करना था फिफ्टी सिक्स से डिवाइड, पर उसने गलती से किससे डिवाइड कर दिया? सिक्सटी फाइव से। तो हमें उन दोनों के बीच का फ़र्क बताना है। और यहाँ पे हिंट में दिया है do you need to do both multiplication, आपको दोनों मल्टीप्लिकेशन, एक तो हमें यहाँ पे करके दिया है मल्टीप्लिकेशन और दूसरा मल्टीप्लाई हम खुद करके बताएंगे। तो यहाँ पे दिया है हिंट में do you need to do both the multiplication, do you need हिंट दिया है क्या आपको दोनों मल्टीप्लिकेशन करने की आवश्यकता है या नहीं। आप दोनों मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हो, बिना दोनों को मल्टीप्लाई करके भी आप पता कर सकते हैं। कैसे? 65 आप ऐसे लिख सकते हैं, seven two three six multiply by sixty five minus fifty six, तो ये आ जाएगा आपका seven two three six into nine. Sixty five से फिफ्टी सिक्स घटा के आपका नाइन आएगा, फिर नाइन से आप इसे इंटू करेंगे तो आपका आंसर ईजिली आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, to stitch a shirt two metre fifteen centimetre cloth is needed. Out of forty metre cloth how many shirts can be stitched and how much cloth will remain. एक शर्ट को स्टिच करने के लिए, सिलने के लिए हमें टू मीटर और फिफ्टीन सेंटीमीटर कपड़े की आवश्यकता होती है। तो out of forty metre cloth, forty metre cloth से आप कितनी शर्ट को स्टिच कर सकते हैं और कितना कपड़ा आपको लास्ट में बचा हुआ मिल जाएगा। तो हम इस क्वेश्चन को टू स्टिच वाले शर्ट को मैं आपको करके बताती हूँ। हम सबसे पहले इन सबको डेटा को जो कन्वर्ट हिंट में दिया है, कन्वर्ट डेटा इन सेंटीमीटर, हम इन सब डेटा को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। देखो टू मीटर फिफ्टीन सेंटीमीटर को हम कन्वर्ट करेंगे, कितना आएगा हमारा? टू मीटर, फिफ्टीन तो हमारा ऑलरेडी कन्वर्ट है सेंटीमीटर में, टू मीटर को करेंगे तो वन मीटर इक्वल टू कितना होता है? हंड्रेड सेंटीमीटर, तो two metre equals to two hundred centimetre. फिर हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा? टू फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब हमें फोर्टी मीटर को कन्वर्ट करना है तो हमारा फोर्टी का कितना आएगा? फोर थाउजेंड सेंटीमीटर। कैसे? फोर्टी इंटू हंड्रेड। अब जो हमारा फोर थाउजेंड सेंटीमीटर है उसे हम टू फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड आप करके देख सकते हैं, मैंने कर रखा है डिवाइड। टू फिफ्टीन से हम फोर थाउजेंड को डिवाइड करेंगे तो हमारा एट्टीन जा डिवाइड होता है और रिमेन रिमाइंडर हमारा बचता है वन थर्टी। तो जो हमारा ये एट्टीन आता है क्वेश्चन में, ये हमारी हो गई कमीजों की संख्या, एट्टीन हो गई हमारी शर्ट्स, नंबर ऑफ शर्ट्स। और वन थर्टी जो हमारा बच रहा है वन थर्टी सेंटीमीटर, ये हमारा रिमेनिंग क्लॉथ्स या रिमेन्ड क्लॉथ्स हो गया, बचा हुआ कपड़ा।
नेक्स्ट है medicine is packed in a box each weighing four kilogram five five hundred gram. How many such box be loaded in the van which can not carry beyond eight kilogram. अब ये भी किलोग्राम ग्राम वाला है, आप इसे एक बार खुद ट्राई करेंगे, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसे आप खुद ट्राई करेंगे। नेक्स्ट है the distance between the distance between the school and student house. एक बच्चे के घर से स्कूल तक की दूरी कितनी है? One kilometre eight hundred seventy five metre. Every day she walk both way. रोज वो इतना आता है फिर इतना वापस घर को जाता है। Find the total distance covered by her in six days. उसके द्वारा छः दिनों में कितना वो चला, आना जाना हमें पूरा जितना वो कवर करा हमें वह बताना है। तो कितनी दूरी बताई हमें? वन किलोमीटर और एट सेवेंटी फाइव मीटर। ठीक, तो वन किलोमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे, कितना आएगा? One thousand plus eight seventy five metre. तो ये कितना आया? One eight seven five metre. अब वह इतना रोज एक दिन जाता भी है और इतना जितना जाती भी है आती भी है, तो हम इसे किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? इंटू टू। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें सिक्स डेज का बताना है कि वो सिक्स डेज में टोटल कितनी दूरी तय करेगी, तो इसको साथ में सिक्स से भी इंटू करेंगे। अब one eight two seven five multiply two multiply six करके जितना आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा? आंसर। इसे मल्टीप्लाइंग आप खुद करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twelve. Question number twelve है, a vessel has four litres and five hundred millilitre of curd. एक जार में आप चार लीटर और फाइव मिलीलीटर का दही रखते हो, ठीक है। In how many glass each of twenty five millilitre capacity can be filled. Her glass में ट्वेंटी फाइव मिलीलीटर आपको भरना है, तो आप कितने ग्लास को फिलअप कर पाओगे? तो हम क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले फोर लीटर को हम मिलीलीटर में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसे और फाइव हंड्रेड को आपस में ऐड करेंगे, फोर हंड्रेड लीटर को मिलीलीटर में कन्वर्ट, फिर उसको और फाइव हंड्रेड मिलीलीटर को आपस में ऐड करोगे और उसे डिवाइड कर दोगे कितने से? ट्वेंटी फाइव से। डिवाइड करके जो भी हमारा क्वेश्चन आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा? आंसर। उतने हमारा ग्लास हो जाएंगे जिनमें हम दही भर सकते हैं। तो ये थी हमारी एक्सरसाइज वन पॉइंट टू। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करने के लिए दिए हैं, तो आप इसे खुद ट्राई करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा estimate the following using general rule. हमें इनका कैलकुलेशन करना है कौन से रूल से? जनरल रूल से। अब पहला क्वेश्चन लिखा है यहाँ पे seven thirty plus nine ninety eight. अब जनरल रूल हम इसमें कैसे लगाएंगे, आप लोग सोचोगे जनरल रूल है क्या, बताए तो नहीं, पर हम ये क्वेश्चन, ये जो भी हमारा क्वेश्चन है हम इसे सॉल्व करेंगे। इसमें जब जनरल रूल अप्लाई करेंगे आपको खुद पता चल जाएगा जनरल रूल होता क्या है। क्वेश्चन है हमारा seven thirty plus nine ninety eight. ठीक, अब हमें इसमें जनरल रूल लगाना है। सेवन थर्टी हमारा सेवन हंड्रेड के नज़दीक है या फिर एट हंड्रेड के, या फिर आप कह सकते हैं सेवन फिफ्टी के। सेवन थर्टी हमारा सेवन हंड्रेड के क्लोज है या सेवन फिफ्टी के? सेवन हंड्रेड के। बेसिकली इसमें हंड्रेड ही लेते हैं। भाई रुक जा। सेवन थर्टी हमारा सेवन हंड्रेड के नियर है या एट हंड्रेड के? ऑब्वियसली सेवन हंड्रेड के। एट हंड्रेड तो बहुत दूर है, तो ये किसके नियर है? सेवन हंड्रेड के। Same nine hundred ninety eight, nine hundred के नियर है या फिर थाउजेंड के नियर है? किसके नियर है? थाउजेंड के। तो प्लस थाउजेंड, तो इन दोनों को हम प्लस करेंगे, कितना आ गया? वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। हम जनरल रूल में, हम जनरल रूल में क्या देखते हैं, जैसे हमें कोई नंबर दिए है, ठीक, मेरे को फिफ्टीन प्लस नाइन्टी एट दिए, अब हमें इसमें जनरल रूल लगाना है, तो फिफ्टीन किसके नज़दीक है? टेन के। नाइन्टी एट किसके नज़दीक है? हंड्रेड के। तो ये कितना हो जाएगा? वन टेन। हम इन क्वेश्चनों को ऐसे सॉल्व करते हैं। ठीक, मैंने आपको जनरल रूल लगा के एक क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाया। अब बाकी के जो तीन क्वेश्चन आप इनको खुद ट्राई करेंगे, बहुत इजी है। किसके नियरेस्ट है? सेवन नाइन्टी सिक्स किसके नियरेस्ट है? एट हंड्रेड के। और थ्री फोर्टीन किसके नियरेस्ट आएगा? थ्री हंड्रेड के। और आप इसे सिंपल से माइनस कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, give a rough estimate by rounding off to nearest hundreds and a closer estimate by round off nearest to tens. हमें एक इसका रफ एस्टिमेट करना है, इनको पहले राउंड ऑफ करना है। हमें यहाँ पे देखो एडिशन लिखा है, पर हम इसे एडिशन, नॉर्मल एडिशन नहीं कर सकते। आप क्या करोगे, फोर थर्टी नाइन है, फोर थर्टी नाइन किसके नियरेस्ट आएगा? फोर हंड्रेड के। थ्री थर्टी फोर किसके नियरेस्ट आएगा? थ्री हंड्रेड के। और four thousand three hundred seventeen किसके नियरेस्ट आएगा? फोर थ्री हंड्रेड के। हम इसे नियरेस्ट हंड्रेड करेंगे तो वन टेंस हंड्रेड हंड्रेड वाली डिजिट को ही हमें नियरेस्ट करना है। और देन आफ्टर आप इन तीनों को ऐड कर दोगे। अब जैसे हमारे पास क्वेश्चन है one zero eight seven three four minus forty seven thousand five hundred ninety nine तो आप इसमें सेवन थर्टी फोर को का ही नियरेस्ट करेंगे और फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन का ही नियरेस्ट करेंगे। सेवन थर्टी फोर और फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन का। देन आफ्टर आप उसे माइनस करेंगे। अगला है हमारा estimate the following products using general rule. हमने इसमें भी जनरल रूल लगा, जनरल रूल कुछ नहीं, आपको बस नंबर के नियरेस्ट, जैसे ये ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव किसके नियर आएगा? टेन के या हंड्रेड के? ऑब्वियसली टेन के। अब जैसे है फाइव फाइव नाइन्टी एट किसके नियरेस्ट है? सिक्स हंड्रेड के। One one thousand five hundred ninety eight, ठीक, ये किसके नियरेस्ट है? हम हमेशा राउंड ऑफ या नियरेस्ट कितने तक का निकालेंगे? हंड्रेड्स तक का, वंस वंस टेंस हंड्रेड्स तक का। तो ये किसके नियरेस्ट आ रहा? वन सिक्स हंड्रेड के। अब बहुत सारे बच्चों को जिनको थोड़ा रिवीजन होगा उनके लिए इजी है। बाई चांस कोई कहेगा कैसे हम नियर ऑफ लगा रहे हैं, आप एक बेसिक ये भी कर सकते हैं। वन फिफ्टी और हंड्रेड, टेन फिफ्टी और हंड्रेड, फिफ्टी से टेन और फिफ्टी के बीच में जितने भी नंबर होंगे, मतलब ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, वो सब किसके अंदर आएंगे? टेन के। और सिक्सटी सेवेंटी एट्टी ये सब कहाँ जाएंगे? हंड्रेड वाले के पास। तो बस हमें यही देखना होता है। जैसे फाइव ट्वेंटी फाइव, तो ये कहाँ जाएगा? फिफ्टी के इस साइड, ट्वेंटी फाइव है इस साइड, तो क्या आएगा ये? फाइव हंड्रेड। अगर बाई चांस यहाँ पे होता फाइव फिफ्टी टू, तो ये कहाँ जाता? इस साइड, फिफ्टी के इस साइड, जो मैंने आपको पहले बताया वो फिफ्टी बीच में रख के उस हिसाब से मैं आपको ये एरो बता रही हूँ, इस साइड, तो कितना आएगा? सिक्स हंड्रेड। ठीक है, एस्टिमेट, अब इसका थर्ड है estimate the following products using general rule. यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई करना है और मल्टीप्लाई में क्या लगाना है? जनरल रूल। तो अब देखो फाइव सेवेंटी एट किसके नियर आएगा? सिक्स हंड्रेड और वन सिक्सटी वन किसके नियर जाएगा? टू हंड्रेड तो फाइव सिक्स हंड्रेड इंटू कितना होगा? टू हंड्रेड मल्टीप्लाई करो। ट्वेल्व आप इसे ईजिली मल्टीप्लाई करना, यहाँ पे थोड़ा हो नहीं पा रहा है, पर बेसिकली सभी को समझ में आ गया होगा। मैं एक बार इसका अगला पार्ट भी आपको करके बताती हूँ। अगला question five thousand two hundred eighty one किसके नियर आएगा? हमें सिर्फ थ्री डिजिट तक देखना है, तो ये किसके नियर आ रहा? थ्री हंड्रेड के। और three thousand four hundred ninety one किसके नियर जा रहा? फाइव हंड्रेड के। सॉरी ये थ्री था, मैंने गलती से, और बीच में मल्टीप्लाई। तो आपको ये सेम करना है, बहुत इजी है। एक्सरसाइज वन पॉइंट टू बहुत ही इजी है, कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ नियरेस्ट देखना है। अब है हमारा लास्ट इस चैप्टर का टॉपिक रोमन न्यूमरल्स या रोमन नंबर्स। रोमन नंबर्स पढ़ने के लिए आपको सबसे पहले ये जो यहाँ पे टेबल है, पेज नंबर ट्वेंटी फाइव में यहाँ पे एक टेबल है, मैं इसे हेडलाइट कर देती हूँ। सॉरी, ये जो टेबल है सबसे इम्पोर्टेंट है। वन को रोमन में कैसे लिखते हैं? आई, टू को डबल आई, थ्री को ट्रिपल आई, फोर को आई भी, फिफ्थ को we, sixth को वी आई, सेवन्थ को वी डबल आई, एट्थ को वी ट्रिपल आई, नाइन्थ को आई एक्स, टेन को एक्स, ट्वेंटी को डबल एक्स। मतलब ये जो वन से लेके यहाँ हंड्रेड तक बीच में के नंबर नहीं दिए हैं, आप बस इनको मेन यही है, वन से लेके नाइन, टेन से लेके नाइन्टी और एक हंड्रेड, आप इनको याद कर लीजिए, बाकी के सारे इजीली बन जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, ठीक है, सिक्सटी नाइन, तो सिक्सटी नाइन को इसने कैसे लिखा है? Sixty plus nine, sixty plus nine. बस आप उतना ही देखिए, सिक्सटी नाइन को क्या लिखा है इसने? सिक्सटी प्लस नाइन। अब सिक्सटी को हम क्या लिखते हैं? सिक्सटी को हम रोमन में क्या लिखते हैं? टेबल से देखिए क्या लिखते हैं, एल एक्स, एल एक्स। और नाइन को हम क्या लिखते हैं? टेबल से देखो, आई एल एक्स और नाइन को क्या लिखते हैं? आई एक्स। देखो बन गया। ज़रूरी नहीं है आपको सिर्फ मेन ये याद करने हैं, उसके अलावा ज़रूरी नहीं है फिफ्टी नाइन याद करना, ये सब चीज़ें आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेन इनको आपको याद करना है, बाकी के सब ईजिली बन जाते हैं। जैसे कि एक नंबर है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब ट्वेंटी को हम क्या लिखते हैं? एक्स एक्स, और फाइव को क्या लिखते हैं? V. Twenty plus five X X V, है ना इजी? बहुत इजी है। इसकी एक्सरसाइज है हमारी ट्राई दिस. ओके, यहाँ पे ट्राई दिस का जो दिया है हम इसे ट्राई करते हैं। ट्राई दिस में हमारा नंबर है पहला सेवेंटी थ्री। तो सेवेंटी थ्री को हम कैसे लिखेंगे? सेवेंटी प्लस थ्री, और सेवेंटी को हम क्या लिखते हैं? सेवेंटी प्लस थ्री। सेवेंटी को हम क्या लिखते हैं? यहाँ टेबल से देखो, एल एक्स एक्स, और थ्री को हम क्या लिखते हैं? ट्रिपल आई। तो ये हो गया हमारा answer L X X triple I. अब है हमारा नाइन्टी टू। नाइन्टी टू को हम तोड़ेंगे नाइन्टी प्लस टू। नाइन्टी को क्या लिखते हैं? एक्स सी। टू को क्या लिखते हैं? डबल आई। ये आ गया हमारा आंसर। ये बहुत इजी है, ऐसे ही आप सारे क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं। ये था हमारा chapter first, knowing our numbers. इसमें हमने क्या-क्या सीखा? International number system, Indian number system क्या होते हैं, कॉमा कैसा लग, कॉमा कहाँ कहाँ पे कैसे लगाते हैं, जनरल रूल सीखा, वन मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर होता है, वन किलोमीटर बराबर कितना मीटर होता है, और रोमन नंबर्स।